चैनल में आज आप आपको बतांगा इस वीडियो में अरूबा इंस्टेंट ओन एक्सेस पॉइंट को हम क्या हम फिजिकली एक्सेस कर सकते हैं और क्या हम सिर्फ क्लाउड पर ही एक्सेस करना होता है या हमें अरपस कौन-कौन सी ऐसे मैथेड है जिसको जिसके थुरू हम एक समय झालांए लिए किसकी औरनाइशन में but हमें नहीं पता होता है कि हमें उसे लोकली एक्सेसक्षज हम कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे हम MURॉड यह नहीं कर पाना है कि अ forsल मियुक्त में दो बहुत ning एक्सेस कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे या उस तरीके इस लोकली एक्सेस के थूँरू हम क्या ऐख सकते हैं सब्सक्राइब आपको लाज तक देखना पड़ेगा तब यह आपको सारी चीजे समझ में आएंगी तो सबसे पहले चलता हूं कि यह डॉक का मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ताकि आप यह डॉक ऑफिशली पढ़ पाएंगे और अरूबा इसमें डिस्क्रिप्शन हैं हार्डवेर पॉइंट्स हैं किस तरहीं का लोकिंग है कहां कहां पर पर पॉरा कंप्रीट आपको इस वीडियो में बताऊंगा तो सबसे पहले चलते हैं इसमें देखें लिखा हुआ है कि अरूबा इंस्टेंट ऑन एपी लेवन एक्सिस पॉइंट इंसलेशन काईड तो यह अरूबा का ऑफिशल डाकुमेटेशन है तो हम नेक्स चलते हैं अरूबा इस्टेंट ऑन एपी लेवन डूल रेडियो एक्सिस पॉइंट आय ट्रिपली एट जिरो टू.11 एसी वेवटू तो बिसीकली अरूबा एपी लेवन डूल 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 एश्यों मतलब होता है कि तूपंट फाइगाहट्स और फाइगाहट्स दो चनल्स होते हैं, हमारे पासमें, दो फ्रिक्वेंचीज होती है, तो बहुत सारी डूल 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 करेंगा जिसमें दोनों चैनल सपोर्ट करते हैं कि 2.5 और 5 विगार्ट इसका यह मतलब डिलिवरी हाइप प्रफॉर्मेंस है और इसका जो मियू है तू एक्सपाइट तू एक्सपाइट है तू एक्सपाइट है इनके मल्टी यूजर मल्टी इन्पॉट मल्टी तो मॉंट या तो सील्ग मॉंट करते हैं तू टॉप मैं माउंट कर दो अपने शत्के यह तो किसी वॉल्ट loving कर तो थो तूरहीं स्प्रों कर सकते हैं complementary बचимости निप कर देंट तो इसको हमें डिवाइस को आउन करने के लिए हमें दू तरीके से हम इसको आउन रचते हैं यहां तो हमें इंजक्टर चाहिए होता है यहां पर सब्सक्राइब तो यह थोड़ा एजी होता है हमारे लिए अब हम नेक्स सलते हैं यहां पर आप यह दिखेंगे कि अब इसके डिटेल्स फिजिकल व्यूस किस तरह के लिखता है एप 11 एक्सेस पॉइंट लेडी टू इंडिकेटर्स में कि देखो इसके डिवाइस स्टार्टिंग अल्टरनेट ग्रीन आमबर डिवाइस रेडी तो यह तरह की जो इसके कर स sépshire स्टेटम आपको डिवाइस के कलर स्टेट से ऐंष पताच लेगा कि चलर ये इसका देख सकते हैं प्रची जो यहां पर आप मैंने आपको बदाया था कि इंजेक्टर के तरूब चलता है पावर अट्री तरूब चलता है यहां पर लिखाव है यहां पर लिखाव है लिए 12 वोल्ट सप्लाई सब्सक्राइब लिखाव है यहां तो आप अगर इसको अपने लिया हुआ तो इसको सीधा डिफॉल्ट सेक्टिंग कैसे करते हैं प्रेस और होल बटन डिशेट बटन इस तरीके जिए 10 सेकंड दिरिंग दन ओर प्रिफ्ट अप यहां पर देखें बिफॉर उजिंग देश तो अब यहां पर सारे डिटेल यहां पर हम इंटरेट की केवल करेंगे अगर अब इसमें आपको पहले बताया था यह तीन तरीक आ तो हम पावर नौर्मल एटर जो आता है इसके सात में अगर आगर अगर अगर आजाए तो यह तीन तरीके उते को सब्सक्राइब करने के लिए इस सारे इसमें डिसकुप्शन दिवी आप यहां मैं डॉकमेंट कर दूंगा और इसके लिंक बीडियों में जहां से आपसक लीटी स análम इसको निकाल सकते हो कि यह सारे ब्रेकिट है इस तरीके कि ब्राकट होता है और हम मोबाइल यासमें सारे इसको मैंच करें कर और हैं इसको theory से वह मैंन कर दो इसको इसको नि긴 इसथे का ने ज है वहां इसको मोटा क्रोंक में जैसे मैंने स्टार्टिंग होगा है कि हम कैसे इसको locally access कर सकते हैं को नहीं कर सकते हैं तो ये as per Aruba हम इसको locally access नहीं कर सकते हैं completely नहीं कर सकते हमारे पास शिसल व्हेल सिंगल है इसको अक्सेश करने के लिए configure करने के लिए और Run करने के लिए which is aruba instant portal आप इसको cloud-based ही device है आप cloud से ही config का सकते हैं so आप इसको locally access नहीं का सकते हैं तो जब भी आपको इसको access करना है simply इसके आपको poe जो internet की केवल है poe केवल वो आपको लगाने पड़ेगी या dc editor या आपको injector के तरह किसी भी तरह किसे इसमें power और internet के साथ आपको keyword लालनी है और वहाँ पे आपको क्या करना है कि यह जो link है https colon jowel slash portal aruba instanton.com इस website पे जाना है मैं यह link भी आपको URL discussion में डाल दूँगा यहाँ पे जाने के बाद आपको क्या करना है कि आपको एक account create करना है instant portal का पहले आपको requirement रहेगे email और password की वह सिर्फ email पासवर्ड की password कोई भी जो आप current generate करेंगे ऐसा नहीं कि हमें email का ही password चाहिए होगा तो आप वो generate करेंगे यहाँ पे इस तरके का login portal होगा email डालेंगे password डालेंगे sign in कर देंगे जैसी आप sign in करेंगे वहाँ पे आपको वो site show करने के option आजाएगा site फिर आप site डालेंगे फिर वो पूछेगा की wifi access point आपको configure करना है की switch करना है की अलग दूसरे device करना है तो वहाँ पे दो option आता है तो wifi and access point access point and switch या only access point तो आपको अगर access point शिफ करना है तो आप access point पे click करके next next करेंगे वहाँ पे आपको serial number पूछेगा जो इस device का serial number होगा make sure कि उस टाइम पे internet की cable इसमें connect होनी चाहिए poe की साथ में यानगी power के साथ में तो आप जैसी connect करेंगे इसी इसको internet मिलेगा जो serial number है वो cloud में आपको दिखने लगेगा जैसी इस device को आप add करेंगे add करने के बाद आप से बूछेगा user name and password क्या होना चाहिए आप वो डालेंगे उसके बाद वो completely click करेगा complete करने के बाद वो complete हो जाएगा फिर वो आपको उसमें इंटेडान लगेगा तो आप single sign in port है इसी पॉर्टल में आपके बास multiple device और आजाएंगे तो उसमें आड़ जा सकते हैं तो यह एक statement true है और UBA की तरफ से कि यह इस device को आप locally access नहीं कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं मतलब नहीं कर सकते हैं आपके बास only option है इसको cloud से आप को ही access करना पड़ेगा और cloud instant portal से यह access कर सकते हैं इसको यह इसके ethernet है यह वन एक हजार Mbps तक सपोर्ट करता है इसमें DC direct है और power or ethernet जो मैं POE की जिसकी बात करता हूँ temperature का है कितना temperature 0 से C डिगर यानिकि प्लस 40 0 से लेकर 40 डिगर तक यह support कर सकता है इतना storage temperature तो यह सारे चीज़े इसमें आती है तो आप यह आप अरूबा से कॉंटेट करना आप कोई issue आता है तो आप डिरेक्टली में साइट पर जाए सपोर्ट साइट है अरूबा इस्टेट कॉमिनिटी है मैं सारे यह लिंक्स आपको डिस्कॉप्शन में डाल दूंगा जहां पर आपको help होगा आपको अपको आपको होगा